Indian Navy ने मौके पर पहुंचते ही ऑपरेशन शुरू किया। इस ऑपरेशन को सफलतापूर्वक अंजाम तक पहुंचा दिया है। Indian Navy ने जहाज पर मौजूद सभी 15 भारतीयों को सुरक्षित बचा लिया है।
जिसे कहते हैं ना कि हम बदला लेंगे, हम उनको ढूंढ निकालेंगे। स्मार्ट हैं, they don't want to be get labelled with the Americans.
Are on. So it's a big thing because हमारे मरीन कमांडोज के बारे में अगर आपको पता हो, let me tell you, Somali pilots को पता नहीं चलेगा हुआ क्या, what came and hit them and who came and hit them and where did they come and get hit from.
Somalia के समुद्री लुटेरों द्वारा जो भारतीय जहाज को अपहृत कर लिया गया था, हाईजैक कर लिया था, भारत के रक्षा मंत्री द्वारा बयान दिया गया कि समुद्र के तलहटी से खोज लेंगे, तब तो कार्रवाई करनी ही थी कि पूरा विश्व टकटकी लगाकर अभी देख रहा है। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में यही खबरें छप रही हैं कि आखिर भारत कैसे त्वरित गति से वहां पहुंचकर कार्रवाई कर रहा है। आगे का ब्यौरा सुनते हैं।
अरब सागर में Somalia तट के पास की है। यहां से लाइबेरिया का झंडा लगे एक व्यवसायिक जहाज को अगवा किया गया था। इस घटना की जानकारी शुक्रवार की सुबह सामने आई। एमवी लीला नोफोक नाम के जहाज के अगवा होने की सूचना को यूकेएमटीओ ने भारतीय नौसेना के साथ साझा किया। क्योंकि जहाज पर 15 भारतीय क्रू मेंबर भी सवार थे, इसे देखते हुए Indian Navy ने अपना आईएनएस चेन्नई अरब सागर में घटना वाली जगह की तरफ रवाना किया था, जो आज Somalia तट पर पहुंचा। Indian Navy ने मौके पर पहुंचते ही ऑपरेशन शुरू किया। इस ऑपरेशन को सफलतापूर्वक अंजाम तक पहुंचा दिया है। Indian Navy ने जहाज पर मौजूद सभी 15 भारतीयों को सुरक्षित बचा लिया है। इस ऑपरेशन में भारतीय सेना ने कुल 21 लोगों को बचाया है, जिसमें 15 भारतीय हैं। मरीन कमांडो उस जहाज पर उतरे जिसे लुटेरों ने अगवा किया हुआ था। दोपहर करीब साढ़े तीन बजे यह ऑपरेशन शुरू हुआ, रात आठ बजे खत्म हो गया। साथ ही Indian Navy ने सभी 15 भारतीयों को सुरक्षित समुद्री लुटेरों की कैद से छुड़ा लिया।
Warning these guys कि आप यहां से निकलिए, Marine commandos have already boarded the ship and the operations are on. So it's a big thing because हमारे मरीन कमांडोज के बारे में अगर आपको पता हो, let me tell you, Somali pilots को पता नहीं चलेगा हुआ क्या, what came and hit them and who came and hit them and where did they come and get hit from. क्योंकि the marine commandos की कहीं ना कहीं ट्रेनिंग होती है इस टाइम पे फॉर, इस टाइम पे नहीं, always for anti hijacking operation.
Navy ने अपने जो शिप्स हैं वो ऑलरेडी इस इलाके में भेजे हुए हैं। डिफेंस मिनिस्टर जो है राजनाथ सिंह साहब वो कह चुके हैं कि हम जिसे कहते हैं ना कि हम बदला लेंगे, हम उनको ढूंढ निकालेंगे, ये चीज़ें वो सारी की सारी ये कह चुके हुए हैं और ये कह रहे हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है जो इस इंसिडेंट के हवाले से कि एक तो जैसे मैंने मैंने शुरू में आपको कहा कि अमेरिकन कॉन्टीन्यूसली एक ही चीज़ कह रहे हैं कि जो एक मल्टी नेशनल नेवल कोलिशन है जिसको ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन के नाम से इंडिया ने कहा, इंडिया को इनवाइट किया गया ताकि हम जो यमनी होथीज के जो हैं उसमें आए। देखिए इंडियंस बड़े स्मार्ट हैं, they don't want to be get labelled with the Americans.
Predator drone के जरिए नौसेना इस ऑपरेशन को आगे बढ़ा रही है और Marcos कमांडो ने भी समुद्री लुटेरों को घेर लिया है। लुटेरों से सरेंडर करने के लिए कमांडोज ने कहा है, नौसेना की तरफ से सरेंडर के लिए कहा गया है कि सरेंडर कर दो वरना मारे जाओगे, अंजाम ठीक नहीं होगा। और यह भी जानकारी इस वक्त मिल रही है कि इस जहाज पर 15 भारतीय मौजूद थे और वो सभी अभी।
Sea, larger Arabian Sea, जहां पर सोमाली पायरेट्स और भी कई अदर ग्रुप्स जो ऑपरेट करते हैं, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लिटरली Indian Navy ने पूरी अपने सिर पे लगा रखी है। आपको ये पता ही होगा कि कम से कम नहीं तो पांच से छह शिप्स हमारे उस एरिया में डिप्लॉयड हैं एंड हमारा ऑफ कोर्स पोर्ट जो ओमान के अंदर है अल दुकुम, उसके अंदर से whatever assets are are there, those guys are also in the game. वहां पर क्या क्या एसेट्स हैं एज पर पब्लिक नॉलेज बोलते हैं कि पांच शिप्स डिप्लॉयड हैं हमारी, लेकिन नोबडी फॉर श्योर नोज क्या वहां पर एक्चुअली है apart from the five ships, क्योंकि जो सबमरीन्स हैं और जो अदर एसेट्स होंगे आपके, उसकी डिप्लॉयमेंट की बात कहीं नहीं करी जाएगी। It is a big thing that you are responding. आपकी तरफ से, भारत की तरफ से एक रिस्पॉन्स आ रहा है फॉर क्राइसिस इस रीजन के अंदर, क्योंकि एक ना एक कहीं ना कहीं आपको ये चीज समझनी पड़ेगी कि भारत के ऊपर एक एक कहीं ना कहीं एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी कि साहब you are the big power, आप कुछ करिए यहाँ पर, this that.
Indians को भी इस चीज़ का पता है कि अगर इंडिया और अमेरिका की जो फौजें हैं या if they are together somewhere like French like British, तो जिस तरह अमेरिकन और ब्रिटिश और फ्रेंच और बाकी पे हमले होते हैं, इंडियन इंस्टॉलेशन पे ग्लोबली हमले हो सकते हैं। सो इंडिया किसी भी ऐसे इनिशिएटिव का मेंबर नहीं है because उनको पता है कि the American do not enjoy good reputation. ये इंडियंस को इस चीज़ का बड़े अच्छे से पता है, ठीक है जी।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जब तीन दिनों पहले यह कहा था कि भारत विरोधी दुश्मन समुद्र की गहराई में भी अगर छिपे हों तो भारत के पास ऐसी क्षमता है कि उन्हें खोज निकालेगा, और वैसा ही होता दिख रहा है। जब भारत के एक कमर्शियल जहाज को Somalia के तट पर समुद्री लुटेरों द्वारा अपहृत कर लिया गया था तो भारत का आईएनएस कोची जो उसी इलाके में तैनात था उसे सूचना मिली और त्वरित गति से कार्रवाई करते हुए हमारे Marcos कमांडो ने उस अपहृत जहाज को घेर लिया है और कुछ कमांडो हेलीकॉप्टर के जरिए उस जहाज पर भी उतर गए हैं और उसमें बताया जा रहा है कि भारत के 15 से लेकर 17 नाविक उस पर मौजूद हैं। भारत यह कोशिश कर रहा है कि कहीं समुद्री लुटेरे उन नाविकों को कोई नुकसान न पहुंचा पाए, इसलिए धीरे धीरे करके उन्हें कॉर्नर कर उनके खिलाफ कार्रवाई करने की प्रक्रिया और उन्हें ऊपर पहुंचाने की भी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। हालांकि जब भारत के रक्षा मंत्री ने बयान दिया कि उन्हें समुद्र की तलहटी से खोज लेंगे, तब इस बात का खासकर चीन और पाकिस्तान में ज़्यादा मजाक उड़ाया गया था। हालांकि दुनिया भी इसे शक की निगाह से देख रही थी, क्योंकि भारतीय नेवी की जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर साख थी अभी किसी ने देखा नहीं था। और इससे भी कि अमेरिका ने जब हौतियों द्वारा रेड सी में जो कमर्शियल शिप हैं उन पर कार्रवाई अटैक किया जा रहा था और उसमें भारत का भी एक जहाज क्षतिग्रस्त हुआ था, तब अमेरिका ने 10 देशों को मिलाकर एक नेवी बनाई थी जो समुद्र में विशेषकर रेड सी में हौती बागियों से, हौती आतंकियों से रक्षा प्रदान करना था। अमेरिका ने भारत को भी निमंत्रण दिया था कि आप भी इसमें आएं और अमेरिका के झंडे तलों वहां पर कार्रवाई किया जाए, लेकिन भारत ने अमेरिका के निगरानी में, अमेरिका के अंडर में काम करने से मना कर दिया, क्योंकि अमेरिका के साथ जाने का मतलब यह होता है कि अमेरिका के जितने भी दुश्मन हैं, चाहे वह हौती हो, लेबनान के हिजबुल्लाह हो या हमास हो, सभी भारत के भी खिलाफ हो जाएंगे, ईरान भी भारत के खिलाफ हो जाएगा, क्योंकि इन सभी आतंकी संगठनों को ईरान कंट्रोल करता है। ईरान चाहता है कि भारत अपने स्तर पर अपनी रक्षा करे और ईरान ने और हौतियों ने भारत को आश्वासन भी दिया कि वह जो विमान जहाज भारत का क्षतिग्रस्त हो गया था वह गलती से हुआ था, ईरान का और नहीं हौतियों का उसमें दोष है। दरअसल यह कोलेटरल डैमेज है, यानी हौतियों के किसी मिसाइल्स को अमेरिका द्वारा हिट किया गया था और उसी का कोई मलबा या टुकड़ा भारतीय जहाज पर अनजाने में गिर गया। भारत ने हालांकि इस पर संतोष जाहिर किया, लेकिन अमेरिका ने आग में घी डालने का काम किया और अमेरिका आनन फानन में कह दिया कि ईरान द्वारा यह किया कराया गया है। भारत नहीं चाहता था कि बिना किसी सबूत के ईरान पर इल्जाम लगाकर ईरान को भी दुश्मन बना लिया जाए। अब लोगों को पता ही होगा कि ईरान से हमारे पुराने संबंध हैं और ईरान ने तो यहाँ तक कह दिया है कि जिस तरह भारत रूस से तेल ले रहा है वह भी तेल देने के लिए तैयार है और भारत सरकार जल्द ही इसमें निर्णय लेने जा रहा है। दूसरा, भारत का चाबहार पोर्ट भी वहीं पर ईरान में है कि अगर पाकिस्तान रोकता है तो सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान में भारत उसी से जाने का रास्ता बना लिया है और रूस भी इसमें, जिसे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर कहा जाता है, शामिल हो गए हैं। अब जब भारत के रक्षा मंत्री द्वारा बयान दिया गया कि समुद्र के तलहटी से खोज लेंगे, तब तो कार्रवाई करनी ही थी, क्योंकि हिंद महासागर में बहुत सारे 60% इधर से ही जहाज़ों का आवागमन है और भारत कहता है कि यहाँ किसी के आने की जरूरत नहीं है, भारत अकेले ही सुरक्षा प्रदान कर सकता है। पूरा विश्व टकटकी लगाकर अभी देख रहा है, अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में यही खबरें छप रही हैं कि आखिर भारत कैसे त्वरित गति से वहां पहुंचकर कार्रवाई कर रहा है। भारत के लिए बड़े गौरव की बात है। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।